नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. धनु राशिफल 29, 30, 31 दिसंबर 2021। तो ये साल जाने के पहले ये तीन दिन कितना कुछ खास आपके जीवन में लेकर आ रहा है और क्या बदलाव होने वाला है बड़ा, तमाम बातें जारी है। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए, इन तीन दिनों में दो बड़े बदलाव होंगे। एक तो 29 दिसंबर को बुध भी परिवर्तन कर रहे हैं और 30 दिसंबर को शुक्र। तो ज्योतिष में ग्रहों का गोचर बहुत महत्व रखता है और साथ ही 29 दिसंबर को जब बुध धनु से निकलकर, यानी आपके लग्न से निकलकर धन भाव में, तब बुध 24 दिन तक यहाँ रहेंगे। बुध संचार और बुद्धि के कारक ग्रह हैं। बुध तर्क की क्षमता को बढ़ाते हैं, निर्णय लेने की सोच को बेहतर करते हैं, तार्किक सोच को बहुत खूबसूरत बना देते हैं। तो ऐसे में क्या होगा आपके जीवन में जब बुध का ये महापरिवर्तन होगा? तो देखिए धनु वालों, अभी सप्तम और दसम भाव के जो स्वामी बुध हैं, धन और के जो भाव हैं, दूसरे भाव यहाँ पर आएंगे, तो आपका स्वभाव को खूबसूरत बना देंगे। हंसमुख व्यक्तित्व, अंदर से एक खुशी, वातावरण में खुशी फैलाने वाला व्यक्तित्व। अगर आप शादीशुदा हैं तो बहुत ही खूबसूरत सा रिश्ता है आपका। अनुभव करेंगे कि आपका साथी आपका बहुत ख्याल रख रहा है, बहुत खूबसूरत सा वक्त चलेगा। व्यवसायी हैं तो आपके लिए वक्त शानदार है क्योंकि लाभ के योग बन रहे हैं। अब बुध का गोचर चूंकि अच्छा है तो ऐसे में अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी का सुख भी देगा इन दिनों में। और इस समय अगर आपने कहीं पैसे इन्वेस्ट करके रखे हैं तो बुध का ये परिवर्तन आपको आपके काम में लाभ दिलवाएगा, आपके धन को बढ़ाएगा, आपका तारीफ होगा, आपका सम्मान बढ़ेगा। तो कहीं ना कहीं बुध बुध जीवन में खुशियों को लेकर आ रहा है। लेकिन 30 दिसंबर को शुक्र भी परिवर्तन करेगा। शुक्र जो धन और विलासिता का ग्रह है, शुक्र जीवन में सुखों को बढ़ाता है, भौतिक सुख सुविधाएं देता है। शुक्र वैवाहिक जीवन का कारक है। अब 30 दिसंबर को शुक्र धनु राशि से यहाँ पर देखिए 27 फरवरी 2022 तक रहेंगे यहाँ पर वक्री अवस्था में। तो ऐसे में शुक्र का वक्री अवस्था में रहना आपके जीवन में कैसा प्रभाव डालेगा, क्योंकि शुक्र 30 दिसंबर को वक्री अवस्था में धनु राशि में प्रवेश करेंगे और ऐसे में आपके किस्मत को कितना संवारेंगे और कितनी सारी खुशियां लेकर आ रहे हैं आपके जीवन में, क्योंकि उनका परिवर्तन करना बहुत मायने रखता है। तो सबसे पहली बात, जो शुक्र हैं वो आपके जो इनका प्रवेश करना ही जीवन में सफलता का एक नया इतिहास की तरफ ले जाएगा। लेकिन उतार चढ़ाव भी लाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं शुक्र टेंशन देगा और टेंशन से लाभ करवाएगा, यानी जिस चीज़ में दिमाग खपाएंगे वही चीज़ लाभ देगा। अगर आप नौकरी के लिए आवेदन वगैरह करना चाहते हैं, खासकर विद्यार्थियों को, तो आपके लिए ये गोचर बहुत अच्छा फल लाया है। आपको सफलता ही सफलता दिलाएगा, पद प्रतिष्ठा, धन, नौकरी सब मिलेगा। आपका दाम्पत्य जीवन उच्च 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 कोटि का रहेगा और अगर आप अविवाहित हैं तो रिश्ते की बात होगी और वो सफल रहेगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं लव मैरिज करना, तो उसके लिए भी ये वक्त बहुत खूबसूरत है। तो लव मैरिज के भी प्रबल संभावना यहाँ पर शुक्र बना रहे हैं। तो धनु वालों, अब हम बात करते हैं इन तीन दिनों में राशिफल की क्या हाल है। देखिए, ये तीन दिन आप अपने स्वास्थ्य पर थोड़ा ध्यान दें, क्योंकि थोड़ा आलस्य तो है। अपने काम को समय से पूरा करने की प्रयास करें तो बढ़िया है, नहीं तो फिर परेशानी बढ़ेगी। समय का प्रबंधन आपको आगे रखेगा, अपने लक्ष्य को आप प्राप्त कर पाएंगे। जितना ज़्यादा आप चीज़ों को टालेंगे, आप चीज़ों को प्राप्त करने में पीछे रहेंगे, सोचेंगे आलस्य की भावना में सोए रहें और चीज़ प्राप्त होगी, उतना मुश्किल होगा। लेकिन आकस्मिक धन लाभ दे रहा है। किसी पुराने मित्र से मुलाकात होगी, आपके कार्यस्थल पर आपके काम की वाहवाही आपको मिलेगी। अब जो बृहस्पति हैं, चौथे भाव के स्वामी हैं, आपके तीसरे भाव में हैं, तो यकीनन जो विद्यार्थी हैं उनके प्रयास में तेजी आएगा, आपको खुद के प्रयास से लाभ कराएगा गुरु, और जीवन साथी की छोटी-छोटी जरूरतों का भी आप ख्याल रखेंगे, तो दाम्पत्य जीवन खूबसूरत है। इन तीन दिनों में बस थोड़ा सा पेट का ख्याल रखिएगा, तली भुनी हुई चीज़ों पर थोड़ा कम फोकस करें और पौष्टिक आहार लें। हालांकि भाग्य साथ साथ मिल जाएगा, पैसे कमाने के अवसर मिलेंगे। जो कार्य लंबे समय से अटके हुए हैं वो ये साल जाते जाते पूरा करवा ही देगा। तो धनु वालों, इस समय अपनों का साथ मिलेगा, बुद्धिमानी से आप अपने कार्य क्षेत्र में लाभ प्राप्त कर ही लेंगे। और अंत में, शुरुआत में करियर में लाभ के योग हैं, शत्रु विरोधी शांत रहेंगे, आपकी स्थिति मजबूत है, आपके धन की जो मुश्किलें हैं वो समाप्त हो रही है, तो ये चीज़ें खूबसूरत है। लेकिन अगर लव की बात करें तो थोड़ी सी कमी उनकी खलेगी, क्योंकि छोटे मोटे टेंशन को अगर हम छोड़ दें तो चीज़ें ठीक है, पर फिर भी नकारात्मक विचार कहीं ना कहीं रिश्तों में दूरियां लाएगी, तो इन चीज़ों से बचिए। हालांकि स्वास्थ्य का ख्याल रख लें तो यहाँ पर कई बीमारियां भी आपका पीछा छोड़ देगी। संभव हो तो हरी सब्जी वगैरह खाएं और पैसों का अहमियत दें, धन को बेवजह खर्च मत करें।